अबुरोट सिरोही में अपट जीलोव सत्रे न्यायले ने दुसकर्म के जूटे मामले में महिला को दोसी करार दिया साथी दो वर्स की कारावास वा पाँच हजार के अर्थ डंड से दंडित किया जुर्माना अदा नहीं करने पर दो माह का तिरिक्त कारावास भुगतने के आदेश दिये दिसवर्स पूर्वेक महिला ने न्यायले के माध्यम से सदर थाने में परिवाद दर्च करवाया महिला ने उसके गले पर छुरी रखकर ज़ान से मानने की धंकी देकर दिसकर्म करने का रोप लगाया था सदर्थाने के ततकालिन थाना धिकारी अच्छल सिंग देवडा ने मामले में जाच सुरुकी जाच में मामला जूटा पया किया था इस पर नियाले में एफ आयार पेस की गई थी साथ ही परिवादी के खिलाफ जूटा मामला दर्च करवाने पर महिला के खिलाफ मामला दर्च करवाया था महिला द्वारा जूटा मामला दर्च करवाने पर आरोपी के खिलाफ साक्षिय पेस की पब्लिक प्रोसीक्यूटर हसीव अहमद सिद्धकी की और से पांच गवाहों के बयान दर्च करवाएगा साथी साथ दस्तवेजों को परदर्शित करवाएगा सिद्धकी ने महिला दुआरा जूटा मामला दर्च करवाने पर आरोप के खिलाफ साक्ष पेस किये साथी मामले से जुड़ी पत्रवलियों का उलोकन क्या महिला को धारा 211 तहत दो सिद्ध करार देते हुए दो वर्स के कारवास वा पाच हुजार रुपए के अर्थ दंड से दंडिक करने वा जुर्मान आदा नहीं करने पर दो माह का दिरिक्त कारवास भगतने के आदेश दिये संख्या रो मेडम श्रीमति ग्रीश्मा शर्वा ने भारति दंड सहिता घरा 211 आईपीसी के तहत एक महिला को बलापकर का जोटा मुकदमा दर्ज कराने के आरोप में विचारन के बाद सुनवाई करते हुए दो सिद्ध करार दिया उसे दो वर्स के कारवास और पाच हजा करने का अपरात पंजीबर कराया था जो पुलिस ने अनुसंगान करने पर जूटा पाया और उसके विरूद 211 आईपीसी का इस्तगासा में प्येश किया गया था अभियोजन की और से कुल पांच गवाद में परिक्षित करवाए और साथ दस्ताबेज प्रदस्यत प्येश सुनी और अभियोजन प्रक्षित की तर्प और दस्ताबेज और साक्षियों से सहमती जताते हुए यह पाया कि उस महिला ने बुना नाम की विप्ति के विरूद जुटा बलादकार का मुगतमा दर्ज कराया था इस आधार पर उसे दोस्तित करार दिया है न्याले ने अपने निरने में यह भी माना कि इस तरह कि जुटे मुगतमे दर्ज कराने से किसी भी व्यक्ति को सारी जिंदगी का एक ऐसी पीड़ा मिलती है जिसका कोई निदार नहीं होता और उसकी सामाजिक प्रतिष्ठा भी धुमिल हो जाती है मेरा ऐसा मानना है कि इस आदेश से समाज में एक संदेश जाएगा कि जुटे मुगतमे दर्ज नहीं कराने चाहिए वरना जो सजा का प्रावदान है तो दंडित भी हो सकते हैं तो समाज में, सोसाइटी में कुछ जो लोग इस तरह कभी-कभी जुटा मुकदमा दर्ज करा देते हैं उस पर काफी हत्ता कमकुष लगा